वीडियो में मैं आपको मेरा जो म्यूचुअल फंड का जो Portfolio है वो आपको मैं दिखाना चाहूँगा। तो मैं कौन सा कौन सा म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट किया और मुझे कितना परसेंट अभी रिटर्न मिल रहा है। तो फर्स्ट जो म्यूचुअल फंड में मैंने इन्वेस्ट किया है वो Aditya Birla Sun Life digital India fund में, ग्रोथ रेगुलर में, और मेरा जो investment था 2018 में मैंने किया था और मेरा आप रिटर्न देख सकते हो 109%, मतलब यहाँ पे मुझे पैसा डबल मिल चुका है ऑलरेडी। तो काफ़ी अच्छा मुझे यहाँ पे रिटर्न ऑलरेडी मिल चुका है, 109% का रिटर्न। फिर जो मैंने नेक्स्ट जो म्यूचुअल फंड है जहाँ पे मैंने निवेश किया है वो आदित्य बिरला सन लाइफ का ही है, मैन्युफैक्चरिंग इक्विटी फंड है इसका नाम, यहाँ पे आप देख सकते हो। ये फंड का नाम मैंने 2015 में निवेश किया था और मुझे आज के दिन में 52% का यहाँ पे रिटर्न मिल रहा है। नेक्स्ट फंड जो मैंने किया था आदित्य बिरला का और एक फंड में Sun Life pharma and health care का फंड है, मैंने ये 2019 में लिया है और मुझे 227% मतलब लगभग 28% का रिटर्न यहाँ से मिल रहा है, जो कि काफ़ी अच्छा है। मैंने जो नेक्स्ट फंड में इन्वेस्ट किया है वो है एक्सिस फंड का एक पॉपुलर फंड था, एक टाइम में बहुत अच्छा परफॉर्म भी किया था और अभी भी कर रहा है। इसका आप देख लीजिए, मैंने जो investment किया था 2019 में और अभी मुझे रिटर्न मिल रहा है लगभग 32% का रिटर्न। फिर मैंने और एक एक्सिस फंड का मैंने म्यूचुअल फंड खरीदा है, Axis multi cap fund regular, ये मैंने 2021 में लिया है, रिसेंटली लिया है और मुझे अभी यहाँ पे फ़िलहाल नेगेटिव रिटर्न मिल रहा है, बट मुझे पूरा उम्मीद है यहाँ से मुझे अच्छा खासा रिटर्न रिकवरी हो जाएगा। नेक्स्ट जो फंड है ये एच डी एफ सी का फंड है, बैलेंस एडवांटेज फंड, ये भी मैंने 2019 में लिया है रिसेंटली, आप यहाँ पे देख सकते हो, और यहाँ से मुझे मिल रहा है करीब 12% का रिटर्न। और एक H D F C mid cap opportunities fund है, काफ़ी पॉपुलर वाला फंड है, मैंने 2012 पे मेनली लिया था, मतलब आज से लगभग आ, कितना साल हो गया, 10 साल पहले, और मुझे देखिए 145% रिटर्न, मतलब डबल से भी ज़्यादा रिटर्न मुझे मिल रहा है ये फंड से। तो काफ़ी अच्छा रिटर्न मिला मुझे H D F C mid cap opportunities fund, ये एक बहुत ही पॉपुलर फंड है, तो यहाँ पर भी आप investment कर सकते हो। ये जो Portfolio दिखाने का यही मकसद है कि आपको एक आइडिया लग जाएगा कि कौन सा कौन सा फंड अच्छा परफॉर्म कर रहा है, आपको कितना डाइवर्सिफाइड फंड है और कहाँ पे आपको निवेश करना चाहिए। ठीक है, एच डी एफ सी फंड का और एक मैंने फंड लिया है, H D F C small cap fund regular में, और मैंने 2019 में investment किया है। ठीक है, और मुझे देखिए 64% का रिटर्न मिल चुका है ऑलरेडी। एच डी एफ सी का टॉप 100 फंड में भी मैंने निवेश किया है, 2019 में मैंने निवेश किया था और आज के दिन में मुझे लगभग 36% का रिटर्न यहाँ पे मिल रहा है। I C I C I Prudential balance advantage fund जो कि काफ़ी पॉपुलर है, यहाँ पर मुझे 2019 में investment का मौका मिला और मैं यहाँ पे 21% का अभी यहाँ पे रिटर्न मिल रहा है। तो अच्छा अच्छा फंड आपको चूज़ करना है, मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूँ सो that आपको एक आइडिया मिल जाए कौन सा फंड आपको लेना है, so that you can also research yourself and take your good decision.
मैंने और एक I I C I C I fund Prudential banking and financial services का फंड लिया था जो 2019 में आया था और यहाँ पे मुझे 34% का रिटर्न यहाँ पे आज के दिन में मिल रहा है। I C I C I Prudential blue chip fund growth ये काफ़ी पॉपुलर है, मैं 2015 में लिया था, काफ़ी 9 साल 8 साल हो गया है और आज के दिन में मुझे करीब 75% का return I C I C I Prudential blue chip fund से मिल रहा है। फिर मैंने Mirae asset focused fund regular plan growth में investment किया था 2019 में, आप देख सकते हो, और यहाँ से मुझे लगभग 51% का प्रॉफिट अभी भी मिल रहा है। तो मैंने जो मेजर फंड है, जो पॉपुलर फंड है, उसी में निवेश किया है। जो नेक्स्ट फंड है मैंने इन्वेस्ट किया है वह है S B I small cap fund regular में 2018 में निवेश किया हुआ है और आप देख सकते हो 69% रिटर्न मुझे, 69% से ज़्यादा रिटर्न मुझे, लगभग 70% का रिटर्न मुझे ये फंड से मिल रहा है। मैंने फिर सुंदरम म्यूचुअल फंड खरीदा, सुंदरम मल्टी कैप फंड, ये एक्चुअली सुंदरम इक्विटी फंड था, वो अभी चेंज होके मार्च होके सुंदरम मल्टी कैप फंड हो गया रेगुलर प्लान ग्रोथ में। और यहाँ पे मुझे थोड़ा सा माइनस रिटर्न ज़रूर मिल रहा है क्योंकि ये मार्जिंग हुआ है। पहले सुंदरम इक्विटी फंड था, उसको अभी मार्च किया है, बट ये भी रिकवरी हो जाएगा, I am hundred percent sure. तो यहाँ पर भी मुझे प्लस अभी ये चेंज हो जाएगा कुछ ही मंथ में। जो नेक्स्ट जो फंड है वो भी सुंदरम सर्विसेज फंड है, रेगुलर फंड, जो कि लॉन्च हुआ था 2018 में। तो मैंने एन एफ ओ परचेस किया था, आप यहाँ पे देख सकते हो टेन रुपीज़ करके इसका जो प्राइस है, और मुझे आज के डेट में सिक्सटी थ्री परसेंट का रिटर्न मिल रहा है, जो कि काफ़ी अच्छा है। सिक्सटी थ्री परसेंट रिटर्न आपको कहीं नहीं मिलेगा और वो भी गारंटेड, वो भी रिस्क फ्री है, ठीक है। तो लास्ट जो फंड मैंने निवेश किया है Tata focused equity fund regular plan growth में मैंने 2019 में ख़रीदा है और आज के दिन में मुझे 38% का रिटर्न मिल रहा है। तो मेरा जो टोटल investment अमाउंट है आप देख सकते हो करीब 30 लैक्स का, और मुझे आज के दिन में करीब 45 लैक्स का मुझे प्रॉफिट हो रहा है। मतलब आज के दिन में मुझे 15 लैक्स का मुझे प्रॉफिट ऑलरेडी हो गया है और मैं इसको और भी 5 साल तक इसको कंटिन्यू रखूँगा, 5 इयर्स तक, सो that मेरा जो टारगेट है एक करोड़, 1 करोड़ मुझे अगर मिल जाता है तो I will be happy in this mutual fund investment. तो मेरा जो आपका, मेरा जो Portfolio था म्यूचुअल फंड को आपको दिखाया, आपको इसलिए दिखाया क्योंकि आपको भी म्यूचुअल फंड में investment करना चाहिए एस I P के ज़रिए। एंड आपको अगर कोई एन एफ ओ मिल रहा है तो उसमें आप बल्क भी investment कर सकते हो एक साथ, बहुत ज़्यादा, एक वन टाइम देके। बट म्यूचुअल फंड में आपको निवेश करने से पहले ज़रूर अच्छा खासा फंड का परफॉर्मेंस देख के निवेश करना चाहिए। वीडियो को अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अगर आप फर्स्ट टाइम चैनल में हैं तो please support and subscribe to this channel to get this kind of very good informative videos for you. Thanks for watching.